तीम इडिया की जर्सी आप ये जो देख रहे हैं ये लॉंच कर दी गई है जो टी 20 वर्लकप जो होने वाला है सतर अक्टूबर से योई उमान उसमें पहने की टीम इडिया की ये जो जर्सी है जो पहने की कलर इस जर्सी से मिलता जुता है ग्राफिक्स थोड़े से बदले गए हैं वहीं BCCI का लोगो है तीन उपर तीन स्टार्स है जो आपको पता है T20E World Cup 2007, 2011 World Cup और Champions Trophy को रिप्रेजेंट करते हैं ये तीनों स्टार्स वहीं थोड़ा सा रंग इसका डाक कर दिया गया है शांदार ये जर्सी है अगर मैं बात करूँ टीम इडिया की पुरानी जर्सी के बारे में तो मेरी फेवरेट 2007 T20E World Cup की जर्सी है जो और तक मुझे आगए कि भारती टीम पहली बार चांपियन बनेगी वहीं आप शडियूल की बात करूँ तो टीम इडिया सबसे पहले अपना वाम-प माच 18 तारीक को खेलेगी उसके बाद में 20 तारीक को वाम-प माच खेलेगी फिर जब आएंगे जो प्रहुक माचेज हैं अगर मैं बात करूँ तो सबसे बड़ा माच होगा 24 अक्टूबर को भारत और पाकिस्तान का फिर 31 अक्टूबर को जो माच होगा वो भारत न्यूजिलैंड का 3 नवंबर को भारत और अफगानिस्तान का बाकी जो मैच है 5 और 8 तारिक को होंगे नवंबर को जो क्वालिफाई टीम क्वालिफाई करके आएगी वो भारत के साथ में कहलेगी तो अब जर्षी आ चुकी है तारीक आनी बाकी है 15 तारीक को आईपील का फाइनल होगा उसके बाद में 17 अक्तूबर से ओमान में वर्ल्ड कप T20 की शुरुवात होगी 2016 में आखरी बाद T20 वर्ल कप खेला गया था जिसको वेस्ट इंडीज ने आखरी ओवर में छको की बलसाथ करके जीता था लेकिन अब वापिस रुमांच लोट आया है कोरोना के बाद काफी ब्रेक लगा T20 वर्ल कप तर लेकिन भारत से शिफ्ट होगे ओमान और यूई गया अपनी मीडिया तयार है जसी आचुकी है 24 सारी कमाच है हम भी आपके साथ होंगे और सूपर हिट माच होने वाला है वो